प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्वर एरर का प्रॉब्लम आ रहा है, इसे कैसे ठीक करेंगे आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। ये आप हंड्रेड परसेंट ठीक कर सकते हैं, बशर्ते आपको इस वीडियो को स्किप नहीं करना, पूरा देखना है, तभी आपको समझ में आएगा। एक भी सेटिंग आपको गड़बड़ हो गया तो आप इस सर्वर एरर को ठीक नहीं कर पाएंगे, नहीं आप कोई भी प्ले स्टोर से ऐप्स को डाउनलोड कर पाएंगे। सर्वर एरर को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको मोबाइल के सेटिंग में आ जाना है और जैसे ही सेटिंग पे क्लिक करेंगे, इस सेटिंग वाले पेज को स्क्रॉल अप करेंगे, यहाँ पे ऐप्स वाला ऑप्शन मिलेगा या नहीं तो एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे ऐप्स मैनेजर या ऐप्स मैनेजमेंट पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं तीन ऑप्शन है, रनिंग, इंस्टॉल, उसके बाद ऑल। तो आपको ऑल वाले ऑप्शन पे आ जाना है और आपको स्क्रॉल अप करते जाना है। तो यहाँ पे आपको ढूंढना है गूगल प्ले स्टोर और गूगल प्ले सर्विस। तो चलिए हम यहाँ पे देख सकते हैं गूगल प्ले सर्विस मिल चुका है, गूगल प्ले स्टोर मिल चुका है। सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे देख सकते हैं एक क्लियर डाटा का एक ऐप्स है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। अगर यहाँ से वीडियो को छोड़ के भाग जाते हैं तो आपका यह प्रॉब्लम ठीक नहीं होगा, आगे भी कई सेटिंग है। तो यहाँ पे क्लियर डाटा पे क्लिक करने के बाद उसके बाद फिर से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक और है ऑप्शन यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस का, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे मैनेज स्पेस पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप मैनेज स्पेस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्लियर डाटा का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा, तो यहीं से आप क्लियर डाटा करके डिलीट यहाँ पे कर देंगे। ऐसा करने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, इस पेज को आप बैक कर दीजिए। बैक करने के बाद आप क्रोम ब्राउज़र पे आ जाएंगे, क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर देंगे और यहाँ पे आपको टाइप कर देना है क्रोम ब्राउज़र पे मेन्यू अपडेट डॉट कॉम, अच्छे से लिखिएगा मेन्यू अपडेट डॉट कॉम। इसे आप जो है सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे, तो वेबसाइट के सर्च बार में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना पड़ेगा प्ले स्टोर एरर। तो चलिए हम यहाँ पे प्ले स्टोर एरर यहाँ पे टाइप कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पे टाइप कर रहे हैं वैसे ही आप टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे सर्च का बटन है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यह पोस्ट खुलेगा play store server error solve, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे और इस पेज को जो है स्क्रॉल अप धीरे धीरे करते जाएंगे, क्योंकि यहीं पे जो है एक ऑप्शन आपको मिलेगा इंस्टॉल now का। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलेगा इंस्टॉल now का, तो यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं गूगल प्ले स्टोर, तो यहाँ पे आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। जैसे ही गूगल प्ले स्टोर को आप डाउनलोड कर लेते हैं आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे इंस्टॉल कर चुके हैं, गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह जो है पूरी तरीके से सर्वर एरर प्रॉब्लम जो है ठीक हो चुका है। अब यहाँ पे कोई भी ऐप्स जो है आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस तरह से गूगल प्ले स्टोर का जो सर्वर एरर आ रहा था हम आपको ठीक करने का तरीका बता दिए हैं, तो इस तरह से आप ठीक कर सकते हैं। सर्वर एरर ठीक होने के बाद आप यहाँ पे कोई भी ऐप्स को इंस्टॉल कर सकते हैं।